दोस्तों, जब आप प्रैक्टिकल में इलेक्ट्रिक ओवरहेड ट्रैवलिंग क्रेन में काम करते हैं, जिसको हम लोग eot crane बोलते हैं, और इसमें एक आपका क्रेन ड्राइवर रहता है जिसको हम लोग क्रेन ऑपरेटर बोलते हैं, वो आपको कभी ना कभी ये बात ज़रूर बोला है कि main hoist, auxiliary hoist, long travel और क्रॉस ट्रेवल, जिसको हम लोग M H, A H, L T और सी टी बोलते हैं, बहुत स्लो चल रहा है। तो आखिर ये जो स्लो चल रहा है, इस टाइप का बात आपको जब बोलेगा तो आपको क्या-क्या चेक करना है और किस तरह से चेक करना है और Fault को पॉइंट टू पॉइंट बारीकी से चेक करके किस तरह से ठीक करना है। आज दोस्तों मैं जिस तरह से आप लोगों को बताऊंगा, आपके अंदर में कुछ डाउट भी नहीं रहेगा, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा और बहुत आसान तरीका से इस Fault को आप सिर्फ दो से पाँच मिनट का अंदर में ठीक कर सकते हैं। तो जब आपको क्रेन ड्राइवर हो या क्रेन ऑपरेटर इस टाइप का बात बोलेगा तो आपको सीधा कहाँ पे आ जाना है, पैनल के पास। तो उससे पहले जो आपका क्रेन ड्राइवर रहेगा उससे पूछ लेना है कि आखिर स्लो कौन सा चल रहा है, जैसे मेन होस्ट है, एक्जुलरी होस्ट है या एलटी है या सीटी है। अगर आपको बताया है कि मेन होस्ट बहुत स्लो चल रहा है तो जो आपका मेन होस्ट का पैनल है उसमें आपको पहले आ जाना है और आने के बाद पैनल खोल के आपको ये देखना है कि जो आपका रेजिस्टेंस का कॉन्टैक्टर है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर, जितना भी आपका रेजिस्टेंस का कॉन्टैक्टर लगा हुआ है वो ठीक से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। पहला जो चेकिंग होता है यही देखना पड़ता है। और जिस तरह से मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ यही सेम टू सेम तरीका से हम लोग प्रैक्टिकल में काम करते हैं। तो अगर कोई कारण से एक नंबर रेजिस्टेंस काम नहीं कर रहा है या दो नंबर रेजिस्टेंस काम नहीं कर रहा है तो ऑटोमेटिक जो आपका क्रेन ड्राइवर है वो आपको बोलेगा कि मेन होस्ट बहुत स्लो चल रहा है। अब इसको पॉइंट टू पॉइंट किस तरह से चेक करना है वो भी सीखना बहुत ज़रूरी है। इसी में सभी का ज़्यादातर गलती होता है। जब आप eot crane में काम कीजिएगा तो ज़रूर एक सीरीज वाला बाल्ब होल्डर बना के रखिएगा। इसमें आपका दो गो बाल्ब रहता है और उसी से ही जो आपका eot crane में सर्किट है, हर सर्किट को आप चेक कर सकते हैं, चाहे आपका 110 वोल्ट का हो या 220 वोल्ट का हो या 415 वोल्ट का हो। तो चेक किस तरह से होता है ना, इस जगह में हमारा एक एमसीबी लगा हुआ है, यहाँ से हमारा न्यूट्रल आ रहा है किसमें, जो आपका फॉरवर्ड का कॉन्टेक्टर है इसका ए टू का टर्मिनल में, और यहाँ से जो फेज सप्लाई आ रहा है, जो ये फॉरवर्ड साइड का मास्टर कंट्रोलर है, तो ये किट जब एनसी बनेगा इसके थ्रू होते हुए फॉरवर्ड का पावर कॉन्टेक्टर ऑन होता है। जब आप बाल फोल्डर से चेक कीजिएगा तो बहुत जल्दी इस Fault को ठीक कर सकते हैं, लेकिन मल्टीमीटर से चेक करने का टाइम क्या होता है, बहुत सारा दिक्कत आ जाता है। जैसे सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है कि रिटर्निंग अगर कहीं से आ रहा है उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाता है। तो आपको क्या करना है, एक सीरीज वाला बाल फोल्डर ऑलरेडी बना के रख लेना है। जब भी आपका eot crane में Fault आएगा तब भी आपको बाल फोल्डर और प्लास और स्क्रू ड्राइवर लेके ही चढ़ना है। इसके बाद सबसे पहले जो ड्राइवर है वो आपको क्या बोला है कि मेन होस्ट बहुत स्लो चल रहा है, तो इसमें जो आपका ये रेजिस्टेंस का कॉन्टेक्टर है एक नंबर ऑन नहीं हो रहा है, तो इसको बारीकी से किस तरह से चेक करेंगे। या इस जगह में अगर कोई कारण से देखिएगा, एक बात हमसे हमेशा पूछता है कि हमारा फॉरवर्ड साइड चल रहा है या रिवर्स साइड नहीं चल रहा है, तो इसका भी जो चेकिंग होता है इसके बारे में भी आपको बता देंगे तो और डाउट क्लियर हो जाएगा। एक आपको बाल फोल्डर लेके आपको तो ये कन्फर्म जरूर रहता है कि जो आपका ए टू है इसमें हमारा न्यूट्रल दिया हुआ है, ठीक है, और जो आपका ए वन है इसमें हमारा फेज सप्लाई दिया हुआ है। ज़्यादातर प्रैक्टिकल में क्या होता है, बाल फोल्डर लेके इधर उधर छटपट करने से कुछ भी नहीं होगा। आपको ये पता होना चाहिए कि जो आपका पैनल में एमसीबी लगा हुआ रहता है इसमें हमारा न्यूट्रल और फेज आता है। अगर आपका डबल पोल का एमसीबी लगा हुआ है तब, और सिंगल पोल का अगर एमसीबी लगा हुआ है तो आपको पहले कन्फर्म करना है कि इसमें हमारा फेज आ रहा है या न्यूट्रल आ रहा है, उसके बाद पॉइंट टू पॉइंट चेक करना है। अभी एक जो आपका डबल पोल का एमसीबी में इसमें आपका फेज और न्यूट्रल आया है, और जितना भी आपका main hoist, auxiliary hoist, LT और सीटी पैनल है, हर पैनल में एक करके एमसीबी आपका जरूर रहता है। तो बाल फोल्डर का जो एक पॉइंट है वो आपको लगाना है जो आपका पावर कॉन्टेक्टर है इसका ए टू का टर्मिनल में। काहे के जब आप प्रैक्टिकल में काम करिएगा, जो आपका eot crane में पैनल रहता है, न्यूट्रल ढूंढने में आपको दिक्कत होता है, क्योंकि मैं भी प्रैक्टिकल में काम करता हूँ, हमको भी दिक्कत होता है। तो इसका सबसे आसान तरीका है कि ए टू में हमारा न्यूट्रल ऑलरेडी है, तो एक बाल होल्डर का जो लीड है वो आपको ए टू में लगाना है और लगाने के बाद आपको सीधा देखना है कि ये जो आपका फॉरवर्ड का कॉन्टेक्टर ऑन कोई कारण से नहीं हो रहा है, तो ये जो रिवर्स कॉन्टेक्टर है इसका एनसी का इनपुट में सप्लाई आ रहा है या नहीं आ रहा है। बाल होल्डर का एक पॉइंट तो आप न्यूट्रल में लगाए हैं, दूसरा पॉइंट जैसे ही एनसी का इनपुट में लगाइएगा, अगर बाल होल्डर आपका जल रहा है तब आपको समझ जाना है कि हमारा यहाँ तक सप्लाई आ रहा है, इसके बाद नहीं आ रहा है। इसका मतलब इसमें जो आपका एनसी लगा हुआ है ये आपका ख़राब हो गया है। तो प्रैक्टिकल में किस तरह से चेक होता है, ए टू में बाल होल्डर का एक लीड लगा दिए और एनसी का इनपुट में देख लिए कि बाल होल्डर जल रहा है कि नहीं जल रहा है। बाल होल्डर आपका जल रहा है। जैसे ही इसका आउटपुट में चेक करते हैं तो बाल होल्डर आपका नहीं जल रहा है। जैसे ही बाल होल्डर नहीं जलेगा तुरंत आपको कंफर्म हो जाएगा कि ये एनसी हमारा ख़राब हो गया है। इसको हम जैसे ही चेंज कर देंगे तुरंत हमारा ये Fault ठीक हो जाएगा। अभी और एक दिक्कत क्या होता है कि ये जो आपका मास्टर कंट्रोलर है, इसमें ठीक से जो आपका मास्टर कंट्रोलर का किट है ये ठीक से एनसी बना है या नहीं बना है। तो जब आप बाल फोल्डर में इसका इनपुट में चेक करिएगा, किसी भी हाल में आपका बाल फोल्डर नहीं जलेगा। जब आपका बाल फोल्डर नहीं जलेगा तो आपको ये तो कन्फर्म है कि जो आपका मास्टर कंट्रोलर है इसमें हमारा 110 वोल्ट आता है या 220 वोल्ट आता है। अभी कौन सा क्रेन में किस टाइप से वायरिंग दिया हुआ रहता है, इसका भी एक बेसिक जो नॉलेज है वो आपको बना के रखना है। जैसे हमने एक वीडियो बनाया रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टर के बारे में, उस वीडियो को आप बारीकी से देखिएगा तो एक एक पॉइंट के बारे में आपको पता चल जाएगा और एक डायग्राम को किस तरह से एक्सप्लेन करना है इसके बारे में भी आपको पता चल जाएगा। तो ये जो मास्टर कंट्रोलर का किट है ये आपका ख़राब हो गया है। अभी क्या करना है कि जब आप मास्टर कंट्रोलर के पास जाइएगा वहाँ पे आपको बिल्कुल भी न्यूट्रल नहीं मिलेगा। उस टाइम आपको क्या करना है, जो आपका अर्थ है अर्थ के साथ आपको चेक करना है। चेक करने का तरीका सेम टू सेम है, जिस तरह से आप एनसी को चेक किए हैं वही सेम टू सेम तरीका से आपको चेक करना है। जो आपका मास्टर कंट्रोलर का इनपुट रहता है इसमें आपका फेज सप्लाई आता है, चाहे 110 वोल्ट हो या 220 वोल्ट हो। तो बाल्ब होल्डर का एक लीड आपको इसमें लगाना है और दूसरा वाला जो लीड है वो अर्थ में लगाना है और देखना है कि जल रहा है कि नहीं जल रहा है। तो ये हो गया आपका जो मास्टर कंट्रोलर का किट है, ये इनपुट। फिर इसका जैसे ही आउटपुट में चेक करिएगा तो देखिएगा कि बाल्ब होल्डर अगर जल रहा है तो आपको समझ जाना है कि मास्टर कंट्रोलर में जो किट दिया हुआ है इसमें आपका कुछ भी फॉल्ट नहीं है। तो जो मास्टर कंट्रोलर का किट से आउटपुट वायर आ रहा है तो ये वायर कोई कारण से बीच में ब्रेक हो गया है या कट गया है या ख़राब हो गया है। ऑटोमेटिक यहाँ से आप एगो वायर लेके जैसे ही आप रिवर्स साइड का जो एनसी पॉइंट है इसका इनपुट में दे दीजिएगा, ऑटोमेटिक आपका चालू हो जाएगा। और जब जब देखिएगा ड्राइवर आपको यही बात बोलता है कि हाबिस साइड चल रहा है, आरिया साइड नहीं चल रहा है। और जब आप किताब में या कोई डायग्राम में पढ़िएगा तो देखिएगा उसमें लिखा हुआ रहता है हॉस्ट और लोअर। तो ये सब बात तो कभी भी कोई क्रेन ऑपरेटर नहीं बताता है, आपको यही बोलेगा हाबिस नहीं हो रहा है, नहीं तो आरिया नहीं हो रहा है। इस टाइप से चेक करना पड़ता है। और एक डाउट रहता है कि इस जगह में जो हमने एक लिमिट स्विच का कनेक्शन होता है, लिमिट स्विच का कनेक्शन नहीं किए हैं। आगे जो वीडियो आने वाला है उसमें मैं आप लोगों को डिटेल्स में लिमिट स्विच का कनेक्शन के बारे में बताऊंगा। इसके बारे में बहुत सारा फ्रेंड को बहुत रिक्वेस्ट है। तो दोस्तों जिस तरह से मैं आपको इस जगह में कॉन्ट्रैक्टर का चेकिंग बताया हूँ, सेम टू सेम जो जब आपका रेजिस्टेंस का कॉन्ट्रैक्टर ऑन नहीं होगा वही सेम चेकिंग करना है। लेकिन उससे पहले हम लोग क्या करते हैं, एक बाईपास सर्किट करके देख लेते हैं कि ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। किस तरह से, जैसे हमको पता है कि मास्टर कंट्रोलर से हमारा जो सप्लाई है ये हमारा मास्टर कंट्रोलर का किट में आया, तो ये जो किट है ये आपका एनसी बना, फेज सप्लाई यहाँ टाइमर में आ गया। अभी यहाँ पे जब आप बाल फोल्डर से चेक कर रहे हैं न्यूट्रल के साथ, यहाँ आपका बाल फोल्डर जल रहा है और इसका जो आउटपुट है इसमें नहीं जल रहा है, तो आपको ये समझ जाना है कि जो टाइमर का एनओ पॉइंट है ये आपका ख़राब हो गया है। जैसे ही आप यहाँ से लेके यहाँ तक एगो वायर लगा दीजिएगा तो तुरंत देखिएगा रेजिस्टेंस का जो कॉन्टेक्टर है वो एक नंबर ऑन हो जाएगा। जैसे ही आपका एक नंबर ऑन हो जाएगा तो दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर देखिएगा सब ऑन हो गया है। सेम टू सेम अगर आपका एक नंबर काम कर रहा है, दो नंबर काम कर रहा है और तीन नंबर काम नहीं करेगा, तब भी आपको क्रेन ड्राइवर बोलेगा कि मेन होस्ट आपका स्लो चल रहा है। तो जब आप फर्स्ट टाइम जाइएगा तो ये जो तीन नंबर वाला टाइमर है इसको आपको बाईपास करके देख लेना है। बाईपास मतलब हम लोग किस तरह से करते हैं, एगो छोटा सा वायर का टुकड़ा लेते हैं और इनपुट और आउटपुट में जोड़ देते हैं और देखता हूँ कि ये रेजिस्टेंस का जो तीन नंबर कॉन्ट्रैक्टर है ये ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा है। जैसे ही आप बाईपास करके चेक कीजिएगा तो ऑटोमेटिक आपका कॉन्ट्रैक्टर ऑन हो जाएगा और Fault के बारे में आपका प्रैक्टिकल नॉलेज जो है वो बहुत बेटर तरीके से हो जाएगा। तो इस टाइप से दोस्तों पॉइंट टू पॉइंट चेक करना पड़ता है और बारीकी से वीडियो को देखना पड़ता है। अगर वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं तो आपका प्रैक्टिकल नॉलेज जो है वो बनना बहुत मुश्किल है, क्योंकि बहुत सा फ्रेंड का ये रिक्वेस्ट और कमेंट रहता है कि सर आप प्रैक्टिकल में करके दिखा दीजिएगा तो बहुत अच्छा रहेगा। आप खुद अगर कोई इंडस्ट्रियल में काम कर रहे हैं तो आप ज़रूर समझ सकते हैं कि प्लांट के अंदर में कितना आवाज़ आता है, कितना दिक्कत होता है, किस कंडीशन में क्रेन चलता है। हर चीज़ संभव नहीं होता है। अगर संभव होता मैं ज़रूर प्रैक्टिकल वीडियो अपलोड करके आप लोगों को दिखा देता। जो जो चीज़ प्रैक्टिकल में करना संभव है ऑलरेडी प्रैक्टिकल वीडियो बना के मैं यूट्यूब में अपलोड कर देता हूँ। और आज के वीडियो के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।